आपकी स्क्रीन के सामने एक शख्स की फोटो आपको दिखाई दे रही होगी और मुझे लगता है कि इन्हें आप लोगों ने मूवियों में देखा होगा और आप सभी लोगों ने इनका नाम सुना होगा, अनुपम खेर का। और आप देखिए कि हमेशा ये चर्चा में बने रहते हैं। अभी जब से आप देखिए कि the Kashmir files आई हुई है, आप सोशल मीडिया पर जाइए, आप किसी टीवी चैनल को, पेपर को उठा के देखिए, इनका नाम काफी चर्चा में बना हुआ है। और आपको बता दूँ कि द कश्मीर देखिए, आप लोग जम्मू कश्मीर में देखेंगे तो यहाँ श्रीनगर घाटी में आप देखिए कि घाटी में पंडितों का एक समूह रहता था। पंडितों की जनसंख्या अधिकतर यहीं रहती थी। आप देखिए जो कट्टरवादी आतंक आतंकी संगठन थे, आप देखेंगे उन उनके द्वारा पंडितों के साथ इस तरह का नरसंहार किया गया, उनकी महिलाओं के साथ आप देखिए बलात्कार किया गया, उनके बच्चों को मारा गया। तो मुझे लगता है कि दुनिया में, भारत की छोड़िए, दुनिया में उन कट्टरपंथी सोच वाले लोगों का सपोर्ट मुझे लगता है कोई ही कर सकता है। इस तरह की घटनाओं का सपोर्ट आप देखिए, कोई जो इंसानियत आप सोचिए, मानवता जिसके अंदर खत्म हो चुकी होगी, वही व्यक्ति कर सकता है उन लोगों का सपोर्ट, क्योंकि इनके साथ गलत हुआ था। और उसी उन्हीं उसी घटना को देखकर, उन्हीं लोगों की तस्वीरों को देखते हुए आपको बता दूँ कि इस मूवी का मूवी बनाई गई है। लेकिन आप देखिए कि अगर इस मूवी में आपने देखा होगा, कई लोग इसके प्रशंसक भी हैं, कई लोग इसके आलोचक भी हैं, बुराई भी कर रहे हैं, आलोचना भी कर रहे हैं, कई लोग तारीफ भी कर रहे हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि इस तारीफ यानी कि आलोचना करने का एकमात्र कारण ये बताया जा रहा है मूवी का कि इसमें जो वहां के मुस्लिमों का एक तरह से आप सोचिए सभी मुस्लिमों को विलन बना दिया गया, यानी कि किया हुआ था जो आतंकी संगठन थे, कट्टर सोच वाले संगठन थे, उन लोगों ने, और माना जा रहा है कि इसमें सभी मुस्लिमों को जम्मू कश्मीर में जो भी रहते उन्हें विलन बना दिया गया, उसे उन्हें जिम्मेदार ठहरा दिया गया। इसी को लेकर आलोचना की जा रही है। और मूवी के बारे में हम लोग बात कर चुके थे। जैसे ही टाइम मिलता है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उस जो भी पंडितों के साथ घटनाएँ हुई उस पर एक ओवरव्यू ले लेंगे। आज की इस क्लास में हम लोग अनुपम खेर के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। अनुपम खेर को आप लोगों ने देख ही लिया है स्क्रीन पर। अगर इनके नाम की हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इनका नाम अनुपम खेर है और इनका जन्म होता है 7 मार्च 1955 में, यानी कि आजादी के बाद इनका जन्म होता है। इनका जन्म हुआ था शिमला, हिमाचल प्रदेश, भारत में। हिमाचल प्रदेश अगर आपको देखना चाहे तो देखिए आपका हिमाचल प्रदेश देखने को मिलेगा, जम्मू कश्मीर से लगा ही हुआ है, ठीक है।
और इनकी माता के पिता की बात करें तो पुष्कर नाथ खैर इनके पिता का नाम, और वन विभाग में जो क्लर्क थे। माता का नाम तो दुलारी खैर इनकी माता का नाम जो गृहिणी थी। और आपने देखा होगा कि इसमें द कश्मीर में इन्होंने पुष्कर नाथ पंडित का रोल निभाया हुआ है, ठीक है। और पत्नी की बात करें तो आप देखेंगे मधु मालती पूर्व पत्नी है, यानी कि इनका पहली पत्नी मधु मालती के साथ पहली शादी होती है। उसके बाद आप देखेंगे कि इनका डिवोर्स हो जाता है, तलाक हो जाता है। स्क्रीन के सामने आपको दिखाई भी दे रही होंगी। और फिर आप देखेंगे किरण खेर के साथ ये शादी करते हैं, किरण खेर के साथ शादी करते हैं। अगर किरण को आप देखना चाहें तो आप लोगों ने इन्हें भी देखा होगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे इनका बेटा की अगर बात करें तो सिकंदर खेर इनके बेटे का नाम है। क्या? सिकंदर खेर इनके बेटे का नाम है। आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पर, इन्हें भी देख रहे होंगे। और स्कूल की बात करें, यानी कि अनुपम खेर की पढ़ाई लिखाई की बात करें तो डीएवी स्कूल शिमला हिमाचल प्रदेश से शुरुआती शिक्षा लेते हैं। फिर पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ भारत से ये कॉलेज की पढ़ाई करते हैं। और आप लोग भी पहले स्कूल में जाते हैं, फिर, फिर ही तो आप लोग कॉलेज में जाते होंगे। इन्होंने नेशनल स्कूल ड्रामा नई दिल्ली भारत से भी शिक्षा ली हुई है और थिएटर ड्रामा में ग्रेजुएट किया हुआ है इन्होंने। आप सभी जानते हैं अभिनेता है, एक्टर है, इनका काम एक्टिंग करना है। इनकी पहली फिल्मों की बात करें तो फिल्म अभिनेता के रूप में आप देखेंगे कि इनकी फिल्म थी आगमन, ये उन्नीस सौ बयासी में आई थी पहली मूवी। टीवी कलाकार के रूप में बात करें तो सवाल दस करोड़ का, ये दो हज़ार एक में मैं एक मेजबान के रूप में था। और निर्देशक के रूप में फिल्म थी ओम जय जगदीश, सन दो हज़ार दो की बात है। तो इनकी पहली मूवी की बात कर लीजिए, टीवी कलाकार के रूप में चाहे निर्देशित के रूप में। अनुपम खेर की अगर हम लोग करियर की बात करें तो अनुपम खेर ने अपनी फिल्म फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ बयासी में रिलीज हुई फिल्म आगमन के साथ की थी। और अनुपम खेर ने ना ही बॉलीवुड में काम किया, बल्कि आप देखिए बहुत सी तमिल, कन्नड़ और मलयालम फिल्मों में भी इन्होंने काम किया हुआ है। और सारा अगर हम लोग इनकी मूवियों की बात करें तो एक मूवी आई हुई थी सारांश, यह फिल्म उन्नीस सौ चौरासी में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने बीबी प्रधान नाम से अभिनय अभिनय किया था। एक कर्मा मूवी आई थी, यह फिल्म उन्नीस सौ छियासी में आई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने डॉक्टर माइकल डांगो नाम से अभिनय किया था। फिर एक मूवी आई थी संसार, कौन सी? संसार। इसमें आप देखेंगे ये उन्नीस सौ नवासी में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने दीनदयाल शास्त्री नाम से अभिनय किया था। फिर राम लखन, इसमें आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम अनुपम ने खैर ने देवघर शास्त्री नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की थी। दिल एक मूवी आई थी ये उन्नीस सौ नब्बे में।
और इसमें आप देखेंगे कि इस फिल्म में अनुपम खेर ने हजारी प्रसाद नाम से अभिनय किया था। फिर देखेंगे आप लोग लम्हे, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने प्रेम आनंद नाम से अभिनय किया था। हम, एक मूवी आई थी हम, यह फिल्म उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई थी और आप देखेंगे कि इस फिल्म में अनुपम खेर ने इंस्पेक्टर गिरधारी नाम से अभिनय किया था। एक मूवी आई थी दिल है कि मानता नहीं, यह उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई थी और इसमें आप देखेंगे अनुपम खेर ने सेठ धर्मचंद नाम से अभिनय किया था। किसके? सेठ धर्मचंद नाम से एक्टिंग की थी। सौदागर एक मूवी आई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने मधारी नाम से एक तरह से अभिनय किया था, एक्टिंग की थी। एक मूवी आई थी बेटा, ये उन्नीस सौ बानवे में आप देखेंगे रिलीज हुई थी और इसमें, इस फिल्म में अनुपम खेर ने तोताराम से अभिनय किया था। और सोलह और शबनम एक मूवी आई हुई थी, ये उन्नीस सौ बानवे की बात है और इस फिल्म में अनुपम खेर ने अनुपम खेर ने इसमें मेजर इंदर मोहन लाठी नाम से एक्टिंग की थी। एक मूवी आई थी रूप की रानी चोरी का राजा, यह फिल्म उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी। कब? उन्नीस सौ तिरानवे में। और इस फिल्म में आप देखेंगे अनुपम खेर ने जुगरान नाम से अभिनय किया था। एक मूवी थी दिल तेरा आशिक, यह उन्नीस सौ तिरानवे की बात है। इस फिल्म में अनुपम खेर ने चौधरी रणवीर सिंह के नाम से एक्टिंग की थी। एक मूवी थी डर, यह उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने विजय अवस्थी के नाम से अभिनय किया था। एक खलनायक मूवी आई हुई थी, ये उन्नीस सौ तिरानवे की है और इस फिल्म में अनुपम खेर ने ईश्वर गिरधर पांडे का रोल निभाया हुआ था। एक मूवी थी लाडला, यह उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने लक्ष्मी नारायण जेटली का किरदार निभाया हुआ था। एक मूवी थी हम आपके हैं कौन, यह फिल्म उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी और इस इस फिल्म में आप देखेंगे अनुपम खेर ने सिद्धार्थ चौधरी का एक तरह से आप देखिए रोल निभाया हुआ था। एक मूवी थी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, यह उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में उस समय के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इस फिल्म में शाहरुख खान और काजोल के साथ अनुपम खेर के अभिनय को भी सराहा गया था, ठीक है। और एक मूवी थी चाहत, यह फिल्म उन्नीस सौ छियानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने शंभूनाथ सिंह राठौर के नाम से एक तरह से अभिनय किया था। जिद्दी मूवी, यह फिल्म उन्नीस सौ संतानवे में रिलीज हुई थी और आप देखेंगे इस फिल्म में अनुपम खेर ने अनुपम खेर ने एडवोकेट अशोक प्रधान के नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की थी। एक मूवी मूवी थी कुछ कुछ होता है, यह फिल्म उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने प्रिंसिपल मल्होत्रा नाम से अभिनय किया था।
ठीक है, एक सलाखें मूवी आई हुई थी इन्हीं की, यह उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने सच्चिदानंद अग्निहोत्री के नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की थी। एक मूवी थी तेजाब, ये उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने श्याम लाल नाम से एक्टिंग की हुई थी। एक मूवी थी हम आपके दिल में रहते हैं, यह उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने मिस्टर विश्वनाथ विश्वनाथ नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की हुई थी। एक मूवी थी आपकी सूर्यवंशम, यह फिल्म उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने धर्मेंद्र नाम से अभिनय किया था। और आप देखिए ये भी काफी चर्चा में रहती है मूवी, अभी भी आप लोग पसंद करते हैं। एक मूवी थी कहो कहो ना प्यार है, यह सन 2000 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने सक्सेना नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग। एक मूवी थी क्या कहना, यह सन 2000 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में आप देखेंगे खेर ने गुलशन बख्शी नाम से अभिनय किया था। एक मोहब्बतें मूवी थी, यह सन 2000 में रिलीज हुई थी, जिसमें अनुपम खेर ने काके नाम से अभिनय किया था। ठीक है, और ये भी याद रखिए आशिक मूवी, यह फिल्म 2001 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने दिलीप देव कपूर के नाम से अभिनय किया था। बैक हम की तरह फुर्तीला, यह फिल्म सन 2002 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने डॉक्टर भामरा नाम से अभिनय किया था। एक बीरा मूवी आई हुई थी, ये 2004 की बात है, रिलीज हुई थी 2004 में और इसमें फिल्म में अनुपम खेर ने जाकिर अहमद नाम से अभिनय किया था। एक मूवी थी खोसला खोसला का घोंसला, यह 2006 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में आप देखेंगे अनुपम खेर ने कमल किशोर खोसला का नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की हुई थी। विवाह एक मूवी आई थी सन 2006 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने हरीश हरिचंद नाम से अभिनय किया था। एक मूवी थी अयारी और यह 2008 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने तारिक अली नाम से अभिनय किया था, नाम से एक्टिंग की थी। एक मूवी थी आपकी इनकी ए वेडन सड़े बेन बेडन सड़े, यह फिल्म 2008 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनु अनुपम खेर ने प्रकाश राठौड़ नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग। एक थी सिल्वर लाइन लाइनिंग्स प्ले बुक, यह 2012 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में आप देखेंगे अनुपम खेर ने डॉक्टर चीफ पटेल नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की हुई थी। एक स्पेशल 26, यह 2013 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने पी के शर्मा नाम से अभिनय किया था। एक शौकीन मूवी 2014 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने लाली नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की हुई थी। मैं तेरा हीरो, यह फिल्म 2014 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने विक्रांत सिंघाल नाम से अभिनय किया था।
एक मूवी थी प्रेम रतन धन पाओ, यह 2015 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने बापू नाम से अभिनय किया था। एक मूवी आई हुई थी बेबी, ये 2015 में आई हुई थी, रिलीज हुई थी और इसमें अनुपम खेर ने शुक्ला जी नाम से अभिनय किया था। M S Dhoni movie the untold story, यह 2016 में रिलीज हुई थी और आपने देखा होगा कि इस फिल्म में अनुपम खेर ने एम एस धोनी के पिता पान सिंह नाम से अभिनय किया था। ये मूवी भी काफ़ी चर्चा में रही थी और अच्छी चली थी। नाम सबाना एक मूवी थी, 2017 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने शुक्ला जी नाम से अभिनय किया था। जुड़वा टू, यह फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने बख्शी नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की हुई थी। एक मूवी थी टॉयलेट एक प्रेम कथा, यह फिल्म 2017 में आई हुई थी, रिलीज हुई थी और इस फिल्म में अनुपम काका ने anupam kher ने काका नाम से अभिनय किया था, एक्टिंग की थी। एक मूवी थी इनकी न्यू एम एम्स्टर्डम, यह फिल्म 2018 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अनुपम खेर ने डॉक्टर विजय कपूर नाम से भूमिका निभाई थी। एक मूवी आई हुई थी द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, यह 2019 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में आपने देखा होगा कि अनुपम खेर ने मनमोहन सिंह के नाम से अभिनय किया और काफी अच्छी मूवी थी। वन डे जस्टिस डिलीवर्ड एक मूवी थी, यह 2019 में आई थी और इस फिल्म में अनुपम खेर ने जस्टिस त्यागी नाम से अभिनय किया था। और द कश्मीर, ये भी अभी आप देखेंगे 2022 में आई हुई है और इस फिल्म में अनुपम खेर ने पुष्कर नाम से अभिनय किया। यह फिल्म अनुपम खेर के जीवन की बेस्ट फिल्मों में से एक है। यह फिल्म पूरी कश्मीरी पंडितों पर आधारित फिल्म है और मुझे लगता है कि आप लोगों को देखने जाना चाहिए और फिर आप लोगों को एक तरह से इतिहास में जाकर उसके महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, जो घटनाएं हुई उस पर भी पढ़ना चाहिए। फिर आपको निष्कर्ष पर पहुंचना चाहिए कि इसके लिए आखिर जिम्मेदार कौन था और इनके आगे क्या हुआ इनके लिए, क्या ये वापस जा पाए या इन्हें सुविधाएं मिल पाई, इन्हें कहीं रहने के लिए भूमि, मकान, इनके बच्चों को शिक्षा, स्वास्थ्य दे पाए, रोजगार दे पाया कोई। तो इस पर मुझे लगता है कि जो घटनाएं हुई उसके लिए जिम्मेदार कौन रहा, आगे किसी सरकार ने इनके लिए कुछ किया या नहीं किया, इन सब पर बातें आपको करना चाहिए। ठीक है, पुरस्कार भी अनुपम खेर को कुछ मिले हुए हैं। 1985 में उन्हें फिल्म सारांश के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से नवाजा गया। उन्नीस सौ छियानवे में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता पुरस्कार फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के लिए मिला। उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म फेयर खेल फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया इन्हें। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता पुरस्कार फिल्म डर के लिए नवाजा गया। उन्हें आप देखेंगे फिल्म डैडी और मैंने गांधी को नहीं मारा के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी मिल चुका है। भारतीय सिनेमा सिनेमा में आप देखेंगे महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए अनुपम खेर को 2004 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2016 में पद्म भूषण से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। और आप सभी जानते हैं कि जब कोई चर, चर्चित व्यक्ति रहता है तो उससे देखिए विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है, समझ रहे हैं? तो इनसे कई विवाद भी जुड़े रहे। साल 2016 की बात है कि मई में अभिनेता अनुपम खेर जी एक बड़ी कंट्रोवर्सी यानी कि विवाद में फंस गए थे। और जब उन्होंने तस्वीर साझा की थी, एक तस्वीर उन उन कश्मीरी पंडित कोया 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 फिर कहा जाए तो कश्मीर हिंदुओं के दुख को बयां करती थी, जो आतंकवादियों के द्वारा किए गए हमले में मारे गए थे और घायल हुए थे। उन्होंने इस तस्वीर के द्वारा उन लोगों का भी विरोध किया था जो उन लोगों का समर्थन करते थे जो आतंकवादी हमलों से जुड़े हुए थे। अनुपम के तस्वीर साझा करने के करने के बाद जिसने जिसने ट्विटर पर एक उफान ही आ गया था और कुछ लोग उनका समर्थन कर रहे थे, कुछ लोग उन्हें ट्रोल कर रहे थे। एक एक आप लोगों के मन में सवाल आता रहता है, कश्मीरी पंडितों के साथ नरसंहार हुआ, गलत हुआ। तो याद रखिए, कश्मीर समूह, कश्मीर पंडित इन हिंदुओं का प्रतिनिधित्व करते थे। तो आपको बता दूँ, सारे हिंदुओं के साथ वहाँ इस तरह की घटनाएँ घटी थी। आपको समझ में आ रही? केवल पंडितों के साथ नहीं। तो ये, लेकिन हिंदुओं का प्रतिनिधित्व घाटी में कश्मीरी पंडित करते थे, तो इस घटना को कश्मीरी पंडित दे दिया गया। ठीक है, साल 2016 में ज, की जनवरी में अभिनेता अनुपम खेर एक बार फिर कंट्रोवर्सी यानी कि विवाद में फंस गए थे, जब उन्होंने कादर खान के द्वारा विरोध प्राप्त किया था। दरअसल अभिनेता कादर खान ने इस बात का विरोध किया था कि अनुपम खेर को पद्म भूषण अवार्ड मिल रहा है। अभिनेता कादर खान ने कहा कि अनुपम ने ऐसा क्या किया कि उन्हें यह अवार्ड दिया जा रहा है। इसके बाद अनुपम खेर काफी ट्रोल भी किया गया था, कई लोग उनके समर्थन में भी आए हुए थे। और इस तरह का जब भी विवाद आता है तो आप देखते हैं कुछ लोग सपोर्ट में आ जाते हैं, कुछ विरोध में रहते हैं। साल 2016 में अनुपम खेर एक बार फिर से विवाद में फंस गए थे, जब उन्होंने कांग्रेस के एक नेता शशि थरूर के साथ ट्विटर पर बहस की थी। और शशि थरूर ने साल 2016 में एक ट्वीट किया था, जब उन्होंने अपने आप को हिंदू कर, कहने में शर्म आती है और डर लगता है, तो ऐसे अभिनेता अनुपम खेर ने उनकी बात का जवाब देते हुए कहा कि आप अपने को कांग्रेसी चमचे बोलिए। इसके बाद यह बहस और बढ़ गई थी। साल 2019 में भी अनुपम खेर एक विवाद में फंसे थे। इसमें आप देखेंगे कि अनुपम खेर जी के खिलाफ पटना के एक वकील सुधीर कुमार ने चीफ ज्यूडिशी मजिस्ट्रेट अर्थात सीजीएम में केस और केस किया और कहा कि अनुपम खेर ने अपनी फिल्म में फिल्म में एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा देश के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की छवि खराब करने की कोशिश की और साथ ही उन्होंने संजय बारू की छवि भी बिगाड़नी चाहिए। यह केस न केवल अनुपम खेर के साथ हुआ बल्कि इस दौरान अक्षय खन्ना पर भी निशाना साधा गया था।
तो ये कहानी रही है अनुपम खेर के विवादों की भी। तो चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए, और भी आप लोगों को किसी के बारे में जानना है तो उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। कश्मीरी पंडितों के बारे में हम लोग एक जब भी टाइम मिलता है एक ओवरव्यू जरूर लेंगे, आखिर हुआ क्या था, ठीक है, उन सब पर कौन उसके लिए जिम्मेदार है, इन सब बातों पर बात करेंगे हम लोग, ठीक है।